Hello students, how are you guys? कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से हैं? तो आज हम दोबारा अपने same chapter scalars and vector के अंदर जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत अहम टॉपिक है और टॉपिक का नाम है वेक्टर रिप्रेजेंटेशन। स्टार्ट में हमने एक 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 टॉपिक हम डिस्कस करके आ चुके हैं जिसमें मैंने आप लोगों को डिफ्रेंशिएट करवाया था स्केलर्स एंड वेक्टर को। अगर वो लेक्चर आप लोगों ने नहीं देखा तो पहले जाकर वो लेक्चर देखें। जब उस लेक्चर को कंप्लीटली आप लोग देख लेंगे, वहां पर मैंने किसी हद तक थोड़ी सी रिप्रेजेंटेशन पर बात की है, लेकिन यहाँ क्योंकि एग्जैक्टली वेक्टर की रिप्रेजेंटेशन में एक डिटेल्ड डिस्कशन हम करने वाले हैं तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और मेरे साथ रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं और समझते हैं कि वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। ठीक है, तो हम एक काम करते हैं, पहले कुछ थोड़ा सा लिख लेते हैं और फिर उसके बाद उसकी एस्पेक्ट से हम ड्रॉ भी करेंगे उस वेक्टर को, ताकि फिर आपको मैं इजीली समझा सकूं कि वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है। तो हमने यहाँ पर बात करनी है ग्राफिकली कि हम ग्राफिकली जो है किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। ठीक है, तो यहाँ हम लिख लेते हैं कि graphically a vector can be represented can be represented by a directed line, by a directed line or an arrow or an arrow. अच्छा देखिए, यहां पर कहा गया कि ग्राफिकली किसी भी वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का जो वे है वो क्या होगा, a vector can be represented by a directed line और एन एरो। यानी हम एक सिंपल लाइन ड्रॉ करेंगे, वो यहां पर देखें, ये हमने एक सिंपल एक लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है, और इस लाइन के ये वो लाइन होगी जिस पर एक अदद एरो हेड भी होगा, तो ये आपका एरो हेड हो गया। ठीक है, अब हम आगे बढ़ाते हैं अपने सिलसिले को। Draw in the direction, draw in the direction, draw in the direction of the vector. अच्छा, यहां यह बताया गया कि आपने जो लाइन के साथ एरो हेड कनेक्ट किया, ये लाइन विथ एरो हेड जो है वो आप किस चीज को शो कर रही होगी, वो डायरेक्शन शो कर रही होगी वेक्टर की। यानी आपने वेक्टर की डायरेक्शन को शो करने के लिए, वेक्टर को दिखाने के लिए इस तरह से आपने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है और उसके एक एंड पॉइंट पर आपने जो है एरो हेड बनाना है। ठीक है, और जो डायरेक्शन को डिफाइन करेगा, रिप्रेजेंट करेगा। हम अब आगे चलते हैं मजीद, और इसमें क्या चीज़ें ऐसी हैं जो हमने समझनी है। यहाँ पर एग्जैक्टली जो लेंथ होगी इस, इस लाइन की, जिस लाइन पर एरोहेड मौजूद है, इस लाइन की जो लेंथ है ये एग्जैक्टली ये आपको लेंथ दिख रही है, या साइज ऑफ the, यहां मैं लिख लेता हूं कि लेंथ, ठीक है, जो साइज होगा इस लाइन कनेक्टेड एरोहेड का, वो उस, उस साइज को या उस, उसका जो मैग्नीट्यूड है वो मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट कर रहा होगा। साइज का मतलब होता है उसकी लेंथ, और ये लेंथ बेसिकली वेक्टर की, वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट करेगा। यानी ये वेक्टर कितने साइज का है, यानी ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या है। It means अगर मैंने कोई वेक्टर, इसको नाम दे दिया वेक्टर ए का, यहां पर अगर मैं नाम दे देता हूं इसे वेक्टर ए का, और मैं ये कह देता हूं कि ये वेक्टर ए जो है वो तकरीबन जो है फोर मीटर जो है इसका साइज है, यानी इसकी जो लेंथ है वो फोर मीटर के बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस, इस लाइन का जो, जो लेंथ है वो फोर मीटर है, और जो इसका साइज है या फिर जिसको हम मैग्नीट्यूड कह रहे हैं, तो मैग्नीट्यूड बेसिकली शो कर रहा होता है साइज ऑफ the line. ठीक है, क्लियर हो गई बात। यहां जो फोर मीटर की वैल्यू आपको दिख रही है ये बेसिकली मैग्नीट्यूड है उस वेक्टर का जिस वेक्टर के लिए आप ये लाइन रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, इसे भी हम लिख लेते हैं यहां पर। अच्छा, इसे भी हम राइट डाउन कर लेते हैं। The length of the line in a certain shows its magnet. The length of the line in a certain scale shows, the length of the line in a certain scale shows its magnitude. ठीक है, तो ये अहम पॉइंट है। जैसे हमने डिस्कस किया था कि वेक्टर जो है, वेक्टर उस क्वांटिटीज को कहा जाता है जिन क्वांटिटीज के अंदर मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन होती है। तो आप किसी भी वेक्टर को, जो कि वेक्टर ड्रॉ किया गया है, उस वेक्टर का जो भी साइज होगा वही उसका मैग्नीट्यूड होगा। और डायरेक्शन यहां पर किस तरह हमें आइडेंटिफाई होगी वो भी हम देख लेते हैं कि डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है। वाइल, इसको आगे बढ़ाता हूं मैं, while while the arrowhead shows direction, while the arrowhead shows डायरेक्शन, ठीक है। इस वेक्टर पर जो एरोहेड आपको दिख रहा है, ये एरोहेड इस बात को आइडेंटिफाई कर रहा है कि इस वेक्टर की डायरेक्शन किस जानिब है। जैसे आपको यहां पर ये वेक्टर टुवर्ड्स राइट दिख रहा है, यानी आप उसे न-, अ, टुवर्ड्स नॉर्थ भी कह सकते हैं, तो यहां इस वेक्टर की डायरेक्शन जो होगी वो टुवर्ड्स नॉर्थ होगी या फिर टुवर्ड्स राइट होगी, ठीक है। तो, अ, यहां जो एरोहेड होगा वो एरोहेड डायरेक्शन को शो कर रहा होगा, और जो साइज होगा वेक्टर का वो साइज मैग्नीट्यूड बता रहा होगा इस वेक्टर का, ठीक है। तो ये, आ, समझना बहुत जरूरी था। उम्मीद है आप लोगों को बेटा अच्छे से क्लैरिफाई हो गया होगा। अब हम इसके अंदर मजीद चीजों को समझते हैं कि और क्या चीजें ऐसी हैं जो हमें पता होनी चाहिए। किसी भी वेक्टर के अंदर, किसी भी वेक्टर में जो इनिशियल पॉइंट है, इनिशियल पॉइंट का मतलब ये जो पॉइंट होगा जहां जिस पॉइंट से हमने इस वेक्टर को ड्रॉ करना शुरू किया था, इस पॉइंट को हम कहते हैं इनिशियल पॉइंट, ठीक है। ये आपके पास इनिशियल पॉइंट है, और इसे in sense of graphical vector इस इनिशियल पॉइंट को कहा जाता है टेल, ठीक है। अच्छा, और ठीक इसी तरह जो एरो हेड होगा, ये जो आपके पास एरो हेड है, ये आप चाहो तो इसको फाइनल पॉइंट का नाम भी दे सकते हो, क्योंकि यहां पर ये आपके पास लास्ट पॉइंट है दूसरे एंड पर, तो ये फाइनल पॉइंट हो गया। और ये फाइनल पॉइंट को in sense of vector graphic, uh, graphical vector हम उसे नाम देते हैं हेड का, ठीक है। और ये भी बात हम पढ़ के आ चुके हैं, एरो हेड शो कर रहा होता है डायरेक्शन, और जो साइज ऑफ the vector होता है वो शो कर रहा होता है मैग्नीट्यूड। तो ये हो गई कंप्लीट रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। अच्छा, अब यहां पर आप इसे, अ, इस वेक्टर के दोनों एंड पॉइंट्स को आप नाम देते हैं कि ये पॉइंट ओ से शुरू हुआ था और पॉइंट ए पर खत्म हुआ, तो हम ये कह सकते हैं कि जो लाइन, जो लाइन ओ ए होगी वो किस चीज को वाज़े कर रही है। जो आपके पास, अगर मैं इसको वेक्टर की फॉर्म में लिखूं, यानी ऐसे इसके ऊपर एक एरो हेड बता, बता दूं कि the point, the, uh, the line from the initial point to the last और फाइनल पॉइंट, जिसे हम हेड का नाम दे रहे हैं, ये कंप्लीट वेक्टर जो है इसे हमने ओ ए का नाम दिया है, तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, ये वेक्टर हो जाएगा, ठीक है। तो ओ ए के ऊपर अगर वेक्टर होगा तो वेक्टर को हम किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, वेक्टर को सिंपली उसके ऊपर हम एरो हेड दिखा देंगे, तो ये अब वेक्टर की रिप्रेजेंटेशन हो गई, ठीक है। जो, जो लाइन ओ ए थी उस लाइन का जो ओ ए को अगर आपने ऊपर एरो हेड दिखा दिया तो उसका मतलब ये एक वेक्टर हो गया, ठीक है। इसी तरह अगर यहां पर मैं ये कह देता हूं कि इसी वेक्टर ओ ए पर अगर मैं इनके द-, इन, इनके अराउंड मॉडुलस का साइन बना देता हूं, यानी इस तरह से, तो अब यही चीज मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नीट्यूड शो करेगा Magnitude of OA. The line of OA shows the magnitude. अगर इसी वेक्टर के अराउंड हम मॉडुलस का साइन बनाएंगे तो मॉडुलस का साइन इस बात को शो करता है कि यहां पर हम मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। वेक्टर के मैग्नीट्यूड को दिखाने का तरीका यह है कि किसी भी वेक्टर के ऊपर अगर एरोहेड लिखा हुआ है, अब आप चाहते हैं कि उसके वेक्टर के मैग्नीट्यूड को कैसे रिप्रेजेंट करें, तो सिंपली, सिंपली आपने करना क्या होगा, उसके दोनों जानिब आपने यानी मॉडुलस का एक साइन बना दिया जिससे शो कर रहा है कि यहाँ पर हम इस वेक्टर की डायरेक्शन की बात नहीं कर रहे, सिर्फ और सिर्फ इसके मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। अगर जहां पर हमने कंप्लीट वेक्टर के वेक्टर के बारे में बताना है तो अब हम उसमें क्या करेंगे, मॉडुलस का साइन हटा देंगे और वो उसे इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाएगा ओ ए करके, उसके ऊपर हम एरोहेड लगा देंगे। तो आप लोगों को क्लियर हो गया। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लें बेटा, वीडियो को चाहे तो पॉज करके भी राइट डाउन कर सकते हैं साथ साथ, ताकि आप लोगों को कंप्लीट, आ, इसे अपने पास रजिस्टर में फेयर कर लें। एक आध दफा जब किसी भी टॉपिक की प्रैक्टिस खुद से करेंगे, इटसेल्फ जब अपने नोट्स बनाएंगे, तभी आप लोगों को ये वेक्टर का चैप्टर वाजे अच्छे से कॉन्सेप्चुअली क्लियर हो जाएगा और उसके बाद फिर इस चैप्टर से रिलेटेड कभी भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होगी। ये वाहिद एक ऐसा चैप्टर है जो आगे भी इंशाल्लाह आगे भी क्लासेस में जब आप लोग जाएंगे तो वहां पर भी आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो इसलिए फंडामेंटली इस लेवल पर आकर आप लोग अभी से जो जो कॉम्प्लिकेशंस हैं, जो कन्फ्यूजन्स ऐसी हैं, जो आप लोगों को टॉपिक मुश्किल लग रहा है, यानी उसको बहुत अच्छे से अपने पास रजिस्टर में फेयर करते रहें। और इंशाल्लाह मुलाकात होती है, आ, ठीक same chapter scalars and vector के साथ, जो आने वाले नेक्स्ट टॉपिक पर इंशाल्लाह हम हाजिर हो जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।